नमस्कार दोस्तों, eShala पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं BhagChand CHOUDHARY, लेक्चरर ज्योग्राफी। आज की इस क्लास में हम राजस्थान में चूंकि अभी वर्तमान में तीन नए संभाग बनाए गए हैं तो उनकी संख्या सात से बढ़कर दस हो गई है। तो उन्हीं संभागीय व्यवस्था पर, यानी कि हमारी जो नवीन संभागीय व्यवस्था है, या हम कह सकते हैं कि संभागीय व्यवस्था तो वही है, लेकिन कुछ जो संभाग है उनके जिलों में फेरबदल हुआ है। अगर हम एक जिले, एक संभाग को छोड़ दें, यानी कि कोटा संभाग जो है उसको अगर छोड़ दें, तो बाकी जो हमारे यहाँ पर संभाग है तीन तो नए बने हैं और एक कोटा को छोड़ दें तो छह जो नए संभाग पुराने वाले थे उनकी जो जिले हैं उनमें कुछ परिवर्तन आया है। तो उसी परिवर्तन को देखते हुए परीक्षा के दृष्टिकोण से क्या इंपॉर्टेंट है, कहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है, इसको हम एक बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और शुरू से शुरू करते हैं। तो आज की इस क्लास को हम बहुत ही शानदार रंगारेख मानचित्रों के माध्यम से पढ़ने वाले हैं। इसके द्वारा, इस मैप के द्वारा, सीकर संभाग के इस मैप के द्वारा, और फाइनली तीनों जो नए संभाग बने हैं, तीन नए संभाग को इन इस प्रकार के रंगारेख मानचित्रों के माध्यम के द्वारा, बड़े ही आकर्षक मानचित्र, और बिल्कुल इसी क्लास में आपको ये सारी चीजें याद हो जाएंगी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए, ये आपको एक राजस्थान का नवीन प्रशासनिक मानचित्र आपको दिख जाएगा। ठीक है, ये राजस्थान का नवीन एक प्रशासनिक मानचित्र है जिसमें अब आपको यहाँ पर कुल मिलाकर के और 33 के बजाय आपको 50 जिलों की सीमाएं दिखने वाली है। और अभी मैं आपको एक रंगारेख विधि के द्वारा, भूगोल में एक रंगारेख विधि काम में ली जाती है, उस रंगारेख विधि के द्वारा मैं जो आज संभाग हम पढ़ने वाले हैं उन संभागों को मैं अलग-अलग रंग के द्वारा आपको करके और बहुत आसानी के साथ में मैप के द्वारा मैं आपको समझाने वाला हूं। और मैं आपको ये पूरा विश्वास दिलाता हूं कि आप इस क्लास को पूरा अगर देखेंगे तो वो रंगारेख विधि इतनी इफेक्टिव है कि वो जो जिले, यानी कि नए संभाग जो बने हैं उसमें कौन-कौन से जिले हैं और उनसे क्या-क्या महत्वपूर्ण फैक्ट्स बनते हैं जहां से सवाल बनने की संभावना है, आगामी परीक्षाओं में प्रश्न आने की संभावना है, वो आपको इसी क्लास को पूरा कर लेने के बाद बड़ी आसानी के साथ में याद हो जाएंगे। इसलिए मैं आपको ये कहूँगा कि आप जो ये वीडियो है इसको पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और दूसरी बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको हमारे दी दी गई जानकारी अच्छी अगर लगे तो आप एक कमेंट के माध्यम से भी आप हमें बता सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। चलिए तो इसको शुरू करते हैं। ये नया मैप आपने देख लिया और अब हम यहाँ से काम की बात शुरू करने वाले हैं। तो आज की हमारी क्लास किसके ऊपर रहने वाली है वो मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले हेडिंग के द्वारा बता देता हूँ। हमारी ये जो क्लास है वो नवीन संभागीय व्यवस्था पर रहने वाली है। नवीन संभागीय व्यवस्था।
ठीक है, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि ये नवीन संभागीय व्यवस्था आखिर है क्या या संभागीय व्यवस्था क्या है। देखिए, प्रशासन को चलाना होता है तो प्रशासन को आसान तरीके से चलाने के लिए इसका विभाजन किया जाता है, ठीक है, और कुछ जिलों को एक क्लस्टर में, एक समूह में बांट करके उसको संभाग का नाम दिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ पर पहले सात संभाग थे, अब दस संभाग हो गए हैं। नए जो संभाग है वो बांसवाड़ा, पाली और सीकर, तीन नए संभाग हैं। जब भी हमारे यहाँ पर प्रशासनिक जो तंत्र है उसके सबसे ऊपर बैठे हुए, उसके सबसे सिरमौर अगर मुख्य सचिव को अगर कोई बात बतानी है, कोई ऑर्डर अगर उनको पास करवाना है, तो वो क्या करेंगे कि वो एक ऑर्डर निकालेंगे और सभी जो संभागीय मुख्यालय हैं वहां पर उसको भेजेंगे। संभागीय मुख्यालय जो संभाग होता है उसका हेडक्वार्टर होता है, वहीं पर होता है। वहां पर जो सबसे बड़ा जो सीनियर आईएएस अधिकारी बैठता है उनको संभागीय आयुक्त हम कहते हैं, डिविजनल कमिश्नर के नाम से जानते हैं, और वो उसी संभाग में होता है। जैसे अगर हम अजमेर संभाग की बात करें तो अजमेर संभाग में जितने भी जिले हैं तो उसका हेडक्वार्टर अजमेर में रहेगा। जयपुर संभाग की बात करें तो उसका हेडक्वार्टर जयपुर रहने वाला है। तो इस हिसाब से कुल मिलाकर के प्रशासन को आसानी के साथ चलाने के लिए तो मुख्य सचिव एक ऑर्डर निकालेगा तो वो सभी दस संभाग मुख्यालयों पर जाएगा, संभागीय आयुक्त के पास जाएगा, संभागीय आयुक्त उसको पढ़ेगा और अपने अधीन जो जो जिले आते हैं, अपने संभाग के अधीन जो जिले आते हैं उनको वो ऑर्डर भेजेगा। तो सभी जिला कलेक्टर के पास चला गया और जिला कलेक्टर उसी ऑर्डर को नीचे यानी कि उपखंड अधिकारियों को भेजेगा। उसी क्रम में, उसी श्रृंखला में आगे चलते हुए जो एसडीएम या एसडीओ जिसको बोलते हैं, उपखंड अधिकारी जिनको कहा जाता है, उप जिला कलेक्टर जिनको कहा जाता है, वो अपने अधीनस्थ कर्मचारियों को उस ऑर्डर की पालना करवाने के लिए उसको भिजवाएंगे। तो ये हमारी एक संभागीय व्यवस्था होती है प्रशासन को बड़ी आसानी के साथ में चलाने के लिए। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार की हमारी प्रशासनिक व्यवस्था है, तो ये काम शुरू किया गया। अब हम इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लेते हुए चलेंगे। जैसे मान लीजिए सबसे पहले हम ये बात करते हैं, इसके कुछ इतिहास की अगर हम बात करते हैं कि सबसे पहले संभागीय व्यवस्था को किसने प्रारंभ किया, प्रश्न यहाँ से भी बन सकता है। तो मैं आपको ये कहूंगा कि राजस्थान के राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री क्या नाम था इनका? राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री श्री हीरालाल शास्त्री, श्री हीरालाल शास्त्री ने संभागीय व्यवस्था को प्रारंभ किया। संभागीय व्यवस्था को प्रारंभ किया। ठीक है, तो एक चीज तो यहां से आ जाएगी, एक प्रश्न तो यहां से बनता है। उसके बाद अगर हम आगे चलें तो ये आता है कि जब राजस्थान का एकीकरण हो रहा था तो उसका अंतिम चरण कब कंप्लीट हुआ? 1 नवंबर 1956 को, यानी कि 1 नवंबर 1956 को। और उसके बाद में उस समय 1 नवंबर 1956 की स्थिति अगर हम देखें, ठीक है, तो यहां लिख देता हूं मैं 1 नवंबर 1956। अगर इसकी अगर हम बात करें तो 1 नवंबर 1956 को पांच संभाग, पांच संभाग थे। ठीक है, कौन कौन से पांच संभाग थे इनकी बात कर लेते हैं। अगर यहां से प्रश्न ये पूछा जाता है तो देखिए इस प्रकार से याद करेंगे। सबसे पहले की अगर हम बात करें, चूंकि जयपुर राजधानी तो जयपुर में होगा ही होगा, तो जयपुर, जयपुर संभाग, ठीक है, मैं केवल ये नाम लिख देता हूं, इसके पीछे संभाग हम जान रहे हैं कि हम संभागों के बारे में बात कर रहे हैं, तो जयपुर संभाग। उसके अलावा और कौन उस समय महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण जगह थी, तो अगली हम बात कर लेते हैं। एक और था जिसका नाम है जोधपुर संभाग। और कौन था यहाँ पर, तो तीसरे की अगर हम बात करें तो झीलों की नगरी उदयपुर, तो यहाँ पर एक और हो जाएगा उदयपुर संभाग। इसके अतिरिक्त और कौन था, तो नंबर चार यहां पर आ जाएगा बीकानेर, ठीक। और पांचवा जो संभाग है इस समय का नाम था कोटा। तो कुल मिलाकर के अगर शुरुआत की हम बात करें, संभागीय व्यवस्था के इतिहास की अगर हम बात करें, तो इस समय शुरुआत में हमारे यहाँ पर ये पांच संभाग वाली बात यहाँ पर थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें और आगे बढ़ने पर क्या परिवर्तन आया इसको देखते हैं। तो जो परिवर्तन आया इसी पर बात करते हैं कि 1962 में, उन्नीस सौ बासठ की बात कर रहे हैं, उन्नीस सौ बासठ में एक परिवर्तन आया। उन्नीस सौ बासठ में अगर वैसे देखा जाए तो भारत और चीन के बीच में युद्ध भी हुआ था, उससे भी हम याद कर सकते हैं। उन्नीस सौ बासठ में हमारे यहाँ पर इस संभागीय व्यवस्था में थोड़ा सा परिवर्तन आया, और वो क्या आया, तो इस समय उन्नीस सौ बासठ में मुख्यमंत्री कौन थे, तो उन्नीस सौ बासठ में तत्कालीन, यानी कि उस समय के तत्कालीन मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री मोहनलाल सुखाड़िया।
श्री मोहनलाल सुखाड़िया, जिनके नाम से उदयपुर में सुखाड़िया सर्किल भी है, राजस्थान के एक काफ़ी लंबे समय तक ये मुख्यमंत्री रहे थे। श्री मोहनलाल सुखाड़िया ने संभागीय व्यवस्था को, संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया। संभागीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया। तो दो बातें इंपॉर्टेंट हो गई, ठीक है। बातें इंपॉर्टेंट ये हो गई कि शुरुआत में पाँच संभाग थे, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन की स्थिति में शुरू किसने किया? तो राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री। समाप्त किसने किया? तो उन्नीस सौ बासठ में, अप्रैल उन्नीस सौ बासठ की बात है, अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में तत्कालीन मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री ने इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया। लंबे समय तक ये कार्यक्रम चलता रहा और एक बार पुनः इसके बाद में जब इसकी जरूरत महसूस हुई, और वो जरूरत महसूस कब हुई, तो हम यहाँ पर करेंगे 1987 में, उन्नीस सौ सत्तासी में वापस जोश आया कि हमें संभागीय व्यवस्था को पुनः प्रारंभ कर देना चाहिए। और ये जोश किनको आएगा? जोश से हम याद कर लेंगे, हरिदेव जोशी, तत्कालीन मुख्यमंत्री। उन्नीस सौ सत्तासी में तत्कालीन मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री हरिदेव जोशी, श्री हरिदेव जोशी ने जोशी ने संभागीय व्यवस्था को, संभागीय व्यवस्था को पुनर्जीवित किया। संभागीय व्यवस्था को पुनर्जीवित किया, पुनः प्रारंभ किया, पुनः शुरू किया, ठीक है। तो यहाँ से हमें किनका नाम याद रखना है? हमें यहाँ पर जो हरिदेव जोशी हैं इनका नाम याद करना है। इन्होंने वापस प्रारंभ किया, कब किया? 1987 में। इससे पहले 1962 में किन्होंने समाप्त किया? नाम था इनका श्री मोहनलाल सुखाड़िया, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, ना केवल शुरू किया बल्कि इन्होंने एक और काम किया, क्योंकि जब मोहनलाल सुखाड़िया ने इस व्यवस्था को समाप्त किया, उस समय तक हमारे यहाँ पर पाँच संभाग थे। ठीक है 1987 की बात है, जब हरिदेव जोशी ने इस संभागीय व्यवस्था को पुनर्जीवित किया तो उन्होंने फ़ाइल देखी पुरानी तो उसमें पाँच संभाग थे। तो इन्होंने क्या किया, एक नया संभाग इसी समय बनाया। तो ना इन्होंने केवल संभागीय व्यवस्था को पुनः प्रारंभ किया, बल्कि एक और नया संभाग इन्होंने बनाया। कुल मिलाकर के पाँच संभाग पहले थे, एक और नया संभाग बना और 1987 में ही एक और संभाग अस्तित्व में आता है और उसका नाम हो जाता है अजमेर संभाग। तो हम यहाँ पर यह भी लिख लेंगे 1987 में 1987 में जयपुर संभाग से, जयपुर संभाग से, जयपुर संभाग से कुछ जिलों को अलग करके, कुछ जिलों को अलग करके, कुछ जिलों को अलग करके अजमेर संभाग अजमेर संभाग का, ठीक है, अजमेर संभाग का निर्माण किया या अजमेर संभाग नया बनाया, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा 1987 में। तो 1987 में दो इंपॉर्टेंट बातें हो गई। देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा दिख रहा होगा, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि 1987 में तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री हरिदेव जोशी ने संभागीय व्यवस्था को पुनर्जीवित किया, पुनः प्रारंभ किया, पुनः शुरू किया। 1987 में ही जयपुर संभाग से कुछ जिलों को अलग से हटा करके और एक नए संभाग यानी कि अजमेर संभाग के रूप में उसको प्रारंभ किया। और यहीं से हम ये कह सकते हैं कि अजमेर संभाग जो है वो अजमेर संभाग, ये वाला जो अजमेर संभाग है यहाँ की हम बात कर रहे हैं, ये छठा संभाग यहाँ पर बन गया नंबर छह के रूप में, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको बहुत अच्छे से याद कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं और इसी क्रम में क्या हुआ, तो इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक और नया परिवर्तन कब हुआ। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए 4 जून 2005 की बात है। 2003 में पहली बार वसुंधरा राजे राजस्थान की मुख्यमंत्री बनी और उन्होंने 4 जून 2005 को 4 जून 2005 को भरतपुर संभाग का, या हम कह सकते हैं कि 4 जून 2005 को भरतपुर संभाग भरतपुर संभाग बनाया, भरतपुर संभाग बनाया। ये कौन सा संभाग था? तो अगर इसे में देख लें तो ये सातवें नंबर का संभाग था, सातवां संभाग, ठीक है, कौन था? भरतपुर संभाग। तो अगर आप यहाँ से याद करना चाहो इस संभाग को तो बहुत आसानी के साथ हो सकता है। देखिए आप 4 जून 2005 को, ठीक है, अगर इस डेट को अगर हम देखें तो थोड़ा देखिए मैं यहाँ पर बता देता हूँ, 4 जून तो 4, तो थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि आसानी से आप ये जो ट्रिक है इसको आप आसानी के साथ में क्लियर कर सको। देखिए 4 जून की बात हो रही तो 4 जून का महीना यानी कि छठा महीना, ठीक है, 4 6 और कब 2005, तो इसको 05 लिख देते हैं। और संभाग कौन सा बना था? सेवंथ। देखिए आप इसमें 4 5 6 और 7 कंटिन्यू है, यानी कि 4 जून को, 4 जून 2005 को संभाग कौन सा बना? सातवां। तो 4 5 6 और 7, तो इस प्रकार से हमें आसानी के साथ में ये बात यहाँ से याद कर सकते हैं। तो याद करने के हिसाब से मैंने आपको ये चीज़ बताई है, तो आपको शायद ये चीज़ याद रहेगी। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद में क्या हुआ, इसके बाद में एक और चीज़ यहाँ पर आती है और वो ये है कि आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ से एक क्या परिवर्तन आया नया, जो वर्तमान में जिसकी बहुत ज़्यादा चर्चा है, ठीक है, और वो चर्चा इस बात की है, देखिए कि वर्तमान में 3 नए संभाग बना दिए गए हैं, ठीक है, और 7 तो इस 7 तक की काउंटिंग तो यहाँ पर होगी। अब 3 नए संभाग बने तो तीनों की बात करते हैं। सबसे पहले उस कमेटी की बात करते हैं जिसकी सिफारिश के आधार पर इनको बनाया गया है। तो वो जो कमेटी है उस कमेटी का नाम है राम लुभाया कमेटी, राम लुभाया कमेटी, ठीक है। अब एक प्रश्न तो यहीं से पूछा जा सकता है, कौन सी कमेटी की सिफारिश पर, कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन पर यह बना है, तो आ जाएगा राम लुभाया कमेटी। और दूसरी बात हम ये भी पढ़ेंगे कि इस राम लुभाया कमेटी के जिस, जिस कमेटी के आधार पर इस, इनको बनाया गया है उस कमेटी का गठन कब हुआ था, तो हम यहाँ से इसकी डेट को भी इंपॉर्टेंट कर लेंगे, 21 मार्च 2022 को। 21 मार्च 2022 को इस कमेटी का गठन किया गया और यह कमेटी राजस्थान में नए जिले और नए संभाग बनाने के लिए के बारे में इसने काम किया, यानी कि राज्य सरकार को राय देने का इसने काम किया। ठीक है 21 मार्च की डेट जो है वो बड़ी आसानी के साथ में याद हो सकती है। 21 मार्च वो तारीख है जिस दिन पूरे विश्व में दिन और रात की अवधि 12-12 घंटे की होती है, जिसको हम सम दिन रात भी बोलते हैं, जिसको हम विषुव की स्थिति भी बोलते हैं, जिसको हम अंग्रेजी में इक्विनॉक्स भी बोलते हैं। और इसके अलावा इसके साथ में 21 मार्च के साथ में एक और तारीख होती है 23 सितंबर को भी इसी प्रकार की स्थिति होती है। तो पूरे वर्ष के दौरान, यानी कि पूरे तीन सौ पैंसठ के दिन के दौरान केवल दो ऐसी डेट होती है जिस दिन 21 मार्च को और 23 सितंबर को, जिस दिन पूरी दुनिया में सम दिन रात की स्थिति होती है, यानी कि 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात। इसके अलावा उत्तरी गोलार्ध में जब सूर्य का उत्तरायण होता है तो उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़े और रातें छोटी, और जब दक्षिणी गोलार्ध में यानी कि सूर्य का दक्षिणायन होता है तो दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़े और रातें छोटी, ये वाली स्थिति होती है। तो ये तो मैंने आपको ऐसे बता दिया, आपको शायद ये याद रहेगा 21 मार्च यानी कि सम दिन रात वाले दिन, यानी कि जिस दिन से उत्तरी गोलार्ध में सूर्य सीधा चमकना प्रारंभ हो जाता है इसके बाद से, और उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु का आगमन हो जाता है। ठीक है, तो हमारे यहाँ उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु का आगमन होता है, हमारे यहाँ पर राम लुभाया कमेटी का आगमन हो गया, जिसने यहाँ पर नए जिले और नए संभाग बनाने की बात कर दी, और इसलिए हमें अब इन सबको नए तरीके से या नए सिरे से हमें पढ़ना, हम इसको पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या परिवर्तन। ठीक, तो राम लुभाया कमेटी का गठन 21 मार्च 2022 को। अब बात करते हैं हम कि मुख्यमंत्री ने कब घोषणा की इस बात की। राम लुभाया कमेटी का एक बार कार्यकाल भी बढ़ाया गया, ठीक है, और फिर बाद में फाइनली इस कमेटी ने मार्च में अपनी रिपोर्ट सौंपी, मार्च 2023 में, और मुख्यमंत्री ने, मुख्यमंत्री की, या हम ये पढ़ लेंगे इसको, मुख्यमंत्री की घोषणा, मुख्यमंत्री द्वारा घोषणा, ये पढ़ लेंगे, मुख्यमंत्री द्वारा घोषणा ये कब हुई? तो मुख्यमंत्री ने एक अनाउंसमेंट किया, वो किया 17 मार्च, 17 मार्च 2023। ठीक है, तो इस डेट को भी आप याद रख लेंगे। 17 मार्च दो हज़ार तेईस को मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि अब राजस्थान में 33 के स्थान पर 50 जिले हो जाने वाले हैं और 7 के स्थान पर 10 संभाग होने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के ये बात यहाँ से हमें ध्यान में रखना है। और कौन सी डेट यहाँ से इंपॉर्टेंट है जो इसके संदर्भ में हमें पूछी जा सकती है? ठीक है, एक आता है कि ये घोषणा हो गई, लेकिन चूंकि जब तक किसी भी नई, नया जो भी प्रपोजल आता है उसको जब तक उसकी कैबिनेट की मंजूरी नहीं मिलती है तब तक वो बात उसकी अधिसूचना जारी नहीं हो सकती। तो कैबिनेट की मंजूरी की हम बात करते हैं, तो कैबिनेट की मंजूरी कब हुई तो हम इसको पढ़ लेते हैं।
कैबिनेट द्वारा मंजूरी, कैबिनेट द्वारा मंजूरी ये कब हुआ? तो ये हुआ था चार अगस्त चार अगस्त दो हज़ार तेईस। ठीक है, चार अगस्त 2023 को कैबिनेट के द्वारा इस प्रपोजल को मंजूरी दे दी गई। और किस प्रपोजल को? कि राजस्थान में अब 50 जिले होंगे और तीन नए संभाग बढ़ा दिए जाएँगे, तो कुल मिलाकर के दस संभाग संभाग होंगे। जैसे ही कैबिनेट का अप्रूवल मिलता है तो एक अधिसूचना जारी होती है, तो हम यहाँ इसकी डेट भी लिख देते हैं, अधिसूचना, अधिसूचना दिनांक, अधिसूचना की दिनांक लिख लेते हैं, अधिसूचना की दिनांक। तो ये अधिसूचना की दिनांक के बाद इसके जस्ट एक दिन बाद यानी कि पांच अगस्त, पांच अगस्त 2023 इसको क्या हो गया, अधिसूचना जारी हो गई नए जिलों की और नए संभागों की अधिसूचना जारी हुई। और इसके बाद में क्या हुआ, तो राज्य सरकार ने बड़े हर्षोल्लास के साथ में एक कार्यक्रम का आयोजन किया और वो कार्यक्रम का आयोजन हुआ था पांच तारीख के दो दिन बाद, यानी कि सात अगस्त को। जितने भी नए जिले बने थे, जहां पर जो जिला बनाया गया था उसके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर, और इसके अलावा जहां पर जो नए संभाग बने थे और जहां पर संभाग का हेडक्वार्टर रहने वाला है, उन संभागों पर अलग-अलग मंत्रियों के साथ में और इनको प्रभारी बनाया गया और विधिवत शुरुआत हुई, हम ये कह सकते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देंगे उद्घाटन, उद्घाटन व ठीक है अधिसूचना प्रभावी, उद्घाटन व अधिसूचना प्रभावी ये कब हुई? तो ये हुई थी सात अगस्त, सात अगस्त दो हजार तेईस को। ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट बात ही हो जाएगी। तो देखिए दो बातें, मुख्यमंत्री द्वारा घोषणा सत्रह मार्च, इससे पहले कमेटी का गठन इक्कीस मार्च, मुख्यमंत्री की घोषणा सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस। देखिए ये दो हज़ार बाईस में कमेटी ने लगभग एक साल काम किया, इसने इसका कार्यकाल भी बढ़ाया गया और एक साल बाद में सत्रह मार्च, लगभग एक साल बाद है ना, इक्कीस मार्च वापस आ जाता तो एक साल हो जाता कंप्लीट। तो सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस को मुख्यमंत्री के द्वारा घोषणा, चार अगस्त दो हज़ार तेईस को कैबिनेट की मंजूरी 5 अगस्त 2023 को इसके द्वारा अधिसूचना जारी हुई और अधिसूचना कब से प्रभावी हुई या इसका उद्घाटन कब किया गया, यानी कि अलग अलग जो नए जिले हैं उनका और संभागों का, तो हुआ था 7 अगस्त 2023 को। ये सारी डेट इंपॉर्टेंट है, इसलिए बता रहा हूँ आपको, क्योंकि आजकल प्रश्न इस प्रकार से भी पूछे जाते हैं कि राजस्थान में, या हम कह दें कि राजस्थान में नए जिले नए जिले व नए संभाग जो बनाए गए हैं उनके बारे में निम्न तथ्यों पर विचार कीजिए। और चार आपको अलग अलग तथ्य दिए जाए कि ये रामलुभाया कमेटी की सिफारिश पर हुआ है, कथन एक, कथन दो, इनको कैबिनेट की मंजूरी चार चार मार्च, सॉरी, चार अगस्त 2023 को मिली। और इसके अलावा पाँच अगस्त 2023 को अधिसूचना जारी हुई, सात अगस्त 2023 से इनका जो अधिसूचना है वो प्रभावी हुई। और अब निम्न कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन, कौन सा या कौन से कथन सही है, एक दो तीन चार सारे सही है, एक दो तीन सही है, दो तीन चार सही है, इस प्रकार के अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो यहाँ से हम इसको करने की स्थिति में रहेंगे। तो कुल मिलाकर के ये तो हमने बड़ी बड़ी वो बातें सारी कर ली, ठीक है, जहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। और अब हम आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं जो नए संभाग बने हैं, पहले उन नए संभागों को इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं कि नए संभागों में कौन कौन से जिले शामिल है और उसको मैप में पढ़ेंगे हम, उस मैप में उसकी स्थिति कहाँ पर है, ताकि हमारे हमारे दिमाग में वो चीज़ बैठ जाएगी और मैप हमें बहुत आसानी के साथ में उस चीज़ को याद करवा देगा। क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि भूगोल जब भी आप पढ़ते हैं तो मानचित्र या चित्र बनाना आपका क्या है, एक आभूषण है एक भूगोल के विद्यार्थी के लिए। और आभूषण जैसे किसी की सुंदरता बढ़ा देता है, उसी प्रकार से यहाँ पर ज्योग्राफी में भी अगर आप मैप को काम में लेंगे तो आपकी जो याददाश्त है वो भी स्थायी होगी और इसके साथ में जो भी आप पढ़ेंगे वो प्रभावी होगा। अगर आप कुछ लिखते हैं तो वो भी प्रभावी होगा। तो मानचित्र के माध्यम से इसी चीज को हम देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये जो मैप है इसमें आपको इस राजस्थान के मैप में पूरे 50 जिले और यहाँ पर मैंने इसको एक रंगारेख विधि के द्वारा जो जो तीन जिले इस बांसवाड़ा संभाग में, जो कि सबसे पहले हम बांसवाड़ा संभाग पढ़ेंगे, तो इस बांसवाड़ा संभाग में जो तीन जिले इसमें शामिल किए गए हैं, ठीक है, उन तीन जिलों को यहाँ पर इस रंग के द्वारा मैंने बताया है। ये रंगारेख विधि कही जाती है। आगे हम अलग अलग रंगों का प्रयोग करके और बहुत ही शानदार तरीके से मैं आपको याद करूंगा। तो जब भी हम किसी मानचित्र में रंग भर के और उस मानचित्र को हम प्रभावी बनाते हैं और अलग अलग रंगों का, अलग अलग छायाओं, रंगों का प्रयोग जब हम करते हैं तो वो भूगोल में रंगारेख मानचित्र के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये हमारा सबसे पहला संभाग होगा जिसको आज हम यहाँ से पढ़ने वाले हैं। तो मैं सबसे पहले इसका नाम लिख देता हूँ। ये जो इस संभाग का या इस संभाग के मुख्यालय का जो नाम होगा वो होगा बांसवाड़ा संभाग, बांसवाड़ा संभाग।
ठीक है, अगर आप देख पा रहे हैं इसको तो यहाँ पर देखिए ये राजस्थान में बिल्कुल सबसे दक्षिण में है। इधर राजस्थान में अगर हम दिशाओं का अंकित अंकित करना चाहें दिशाओं को तो ये नॉर्थ हो जाएगा, इधर बिल्कुल साउथ हो जाएगा, इस तरफ वेस्ट और इस तरफ राजस्थान के ईस्ट, यानी कि इधर पूर्व, इधर पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो सबसे दक्षिण में तो देखिए आप, सबसे दक्षिण में तीन जो सबसे दक्षिणी जिले हैं उनको इसमें शामिल किया गया है। तो हम यहाँ से इसको ये भी लिख सकते हैं कि ये जो संभाग है, ठीक है, एक बात इसको हम दक्षिणी संभाग के नाम से भी लिख सकते हैं। अगर इसका उपनाम अगर हम लिखना चाहें तो हम लिख देंगे दक्षिणी संभाग। अब दक्षिणी संभाग क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सबसे दक्षिण में है, ठीक। और याद करने के हिसाब से अगर मान लीजिए ये उपनाम अगर नहीं भी पूछा जाए आपको, तो याद करने के हिसाब से कि हाँ बांसवाड़ा दक्षिणी संभाग है तो इसमें सबसे दक्षिणी जिले इसमें शामिल हो जाएंगे। कौन कौन से जिले हैं, ठीक है, इन जिलों की अगर हम बात करना चाहें तो देखिए यहाँ से यहीं से लिख लेते हैं अपन इन जिलों का नाम, ठीक है। और इन जिलों का नाम देखिए मैं यहाँ से लिखता हूँ। सबसे पहले अगर आपको यहाँ पर दिख रहा है तो सबसे दक्षिण में अगर हम बोलें कि राजस्थान का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है तो वो इसमें शामिल है, और उस जिले का नाम हम यहाँ पर लिख लेते हैं जिसके नाम से ये संभाग बना है, वो है बांसवाड़ा संभाग। ये हो जाएगा बांसवाड़ा, ये बांसवाड़ा जिला इसमें शामिल होगा। इसके अलावा कौन होगा? इसके अलावा बांसवाड़ा के साथ में जब भी नाम आता है तो नाम आता है एक डूंगरपुर का, ठीक है, तो डूंगरपुर इसमें शामिल है, ठीक है। और इसके अलावा एक और कौन है यहाँ पर, तो ये है यहाँ पर प्रतापगढ़। एक और कौन शामिल है, तो यहाँ पर हो जाएगा प्रतापगढ़। तो कुल मिलाकर के इन तीन जिलों से, ठीक है, ये जो तीनों जिले हैं इन तीनों जिलों को एक जगह पर करके इनका क्लस्टर बना करके और बांसवाड़ा संभाग को बनाया गया है। हम वैसे याद रखते हैं बांसवाड़ा जब भी नाम नाम आता है तो हम कहते हैं बांसवाड़ा डूंगरपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, बार बार नाम लेते रहते हैं। तो ये दोनों जो जगह है इसमें शामिल है ही है। वैसे भी इनको हम याद करते हैं कि यहाँ से होकर के आपको पता ही है कर्क रेखा गुजरती है और वो कर्क रेखा जो है वो इस प्रकार से निकलती है, तो डूंगरपुर की दक्षिणी सीमा को छूती हुई और बांसवाड़ा के लगभग मध्य से होकर के गुजरती है। तो दो जिले तो वो हैं जहां से कर्क रेखा गुजरती है, याद करने के हिसाब से बड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए। और इसके अलावा एक और जिला हो जाएगा जिसका नाम है प्रतापगढ़, ठीक है, राणा प्रताप के नाम से इनको याद कर लेंगे कि महाराणा प्रताप के नाम से प्रतापगढ़ जो है उसको अब नए जिले में शामिल कर लिया गया। तो तीन तो इसमें हो गए जिले, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख ही चुके हैं, ठीक है, फिर भी मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ कौन कौन से। तो इसमें हो जाएगा बांसवाड़ा, इसके अलावा कौन हो जाएगा, तो बांसवाड़ा हो गया, एक हो जाएगा डूंगरपुर, ठीक है, और इसके अलावा एक हो जाएगा प्रतापगढ़, प्रतापगढ़, ठीक है, तीन जिले हो गए। चलिए, किससे अलग किया गया है इसको, अगर हम ये बात करें कि कौन से संभाग से इन जिलों को अलग करके बनाया गया है, तो उदयपुर संभाग से, उदयपुर संभाग से, उदयपुर संभाग से बनाया गया है। ये सारी बातें हैं। एक हरे रंग के द्वारा दिखाया गया, राजस्थान के इस भाग में अच्छी खासी बारिश होती है, ठीक है, और काफ़ी घने वन यहाँ पर मिलते हैं, इसलिए आप इसको इस प्रकार से ही याद कर लेंगे हरे रंग के द्वारा। तो इस दक्षिणी राजस्थान में ये खास बात है। और ये हमारे यहाँ पर एक नया संभाग बना है जिसको हम पढ़ेंगे बांसवाड़ा संभाग के नाम से। आगे बढ़ते हैं और एक और राजस्थान, इस एक और संभाग राजस्थान के इस मैप में यहाँ पर आपको लाल रंग के द्वारा यहाँ पर दिखाया गया है और इस संभाग का नाम है जो नया बनाया गया है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पाली संभाग, पाली संभाग, ठीक है। सबसे पहले हम जिलों की बात कर लेते हैं, कौन-कौन से जिलों से इसको बनाया गया है। तो देखिए आप इसी मैप में इन जिलों को हम यहीं से लिखते हैं और देखिए आप सबसे पहले ये जो जगह है, ये जिला, ये हो जाएगा पाली, जो संभाग मुख्यालय रहने वाला है, ठीक है। और पाली के अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ आपको दिख जाएगा सिरोही, ठीक है। और यहाँ पर आपको देखिए पाली सिरोही अलग अलग जिले, और यहाँ पर ये पूरा जो जिला है, पहले ये जालोर जिला था, ठीक है, लेकिन अभी इसका विभाजन कर दिया गया और यहाँ पर इससे एक और इसका जिला, इसका बड़ा भाग निकाल करके और सांचौर जो जिला नया बना दिया गया। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेंगे, देखिए ये जो जिला है वो बन गया है जालोर, ये जिला हो गया जालोर, ये जालोर यहाँ पर, ठीक है। और इधर से अगर हम देखें ये वाला तो हो जाएगा सांचौर, ठीक है, तो कुल मिलाकर के ये इसमें चार जिले हैं, कुल चार जिले। चलिए इनको यहाँ पर लिख लेते हैं। तो सबसे पहले चूंकि पाली संभाग है तो संभाग मुख्यालय पाली, पाली के अलावा कौन, तो इसमें एक हो जाएगा सिरोही। ठीक है, इसके अलावा और कौन, तो हो जाएगा इसमें जालोर, और एक जालोर से अलग जो हुआ है उसका नाम है सांचौर। तो कुल मिलाकर के ये, कुल मिलाकर के कितने जिले, तो ये चार जिलों से, चार जिलों से मिलाकर के इसको एक नया संभाग बनाया गया है। और क्या खास बात है यहाँ से, अगर आप सीधा सीधा यहाँ से देखना चाहो, देखिए आप यहाँ पर जो सीमा लगती है ये लगती है यहाँ पर गुजरात की सीमा, ये जो सीमा है यहाँ पर, ठीक है। तो मैं आपको ये दूसरी इसके द्वारा बता देता हूँ। ये जो सीमा लगती है इधर वाली, ये जो सीमा है यहाँ पर लगती है गुजरात की सीमा, ठीक है, गुजरात की सीमा यहाँ तक लगती है। ये बाड़मेर का ये वाला जो भाग है यहाँ पर भी गुजरात की सीमा लगती है, इधर पूरी गुजरात की लगती है। जब पहले ये जालोर था पूरा का पूरा, तब जालोर की सीमा लगती थी, लेकिन अब चूंकि इसका जो दक्षिणी भाग है, या हम कहते हैं कि दक्षिणी पश्चिमी जो भाग है वो सांचौर बना दिया गया है, तो अब जालोर पूरी तरीके से अंदर रह गया है, अंतर्वर्ती जिला रह गया। तो अब यहाँ पर जालोर की सीमा नहीं लग रही है, अब गुजरात के साथ में किसकी सीमा लग रही है, तो सांचौर की। ठीक, तो यहाँ पर एक बड़ा परिवर्तन ये हुआ है जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है कि अब जालोर जो है वो अंतरराज्यीय सीमा बनाने वाला राज्य नहीं रह करके अंतर्वर्ती जिला हो गया है, और उसके स्थान पर कौन बन गया जो अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला है, तो नया जिला जो बना है उसका नाम है सांचौर। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेंगे एक बात, और वो सबसे पहले तो ये लिख लेंगे कि जालोर अब अंतर्वर्ती जिला, जालोर अब अंतर्वर्ती जिला, यानी कि ऐसा जिला, अंतर्वर्ती जिले का मतलब ऐसा जिसकी सीमा किसी अन्य राज्य के साथ में या देश के साथ में नहीं लगती है, पूरे तरीके से वो अंदर वाले भाग में स्थित है। ठीक है, तो यहां से ये हो जाएगा अंतर्वर्ती जिला, और इसके स्थान पर कौन, तो हम लिख देंगे सांचौर। सांचौर अब, सांचौर अब अंतरराज्यीय सीमा वाला जिला, सीमा बनाने वाला, बनाने वाला जिला। और किसके साथ में बनाएगा, तो मैं यहां पर लिख देता हूं, ये बनाएगा गुजरात के साथ में। ठीक है, यहां पर जो बात थोड़ी सी रह गई थी उसको देख लीजिए आप। जालोर अब जालोर अब अंतर्वर्ती जिला, अंतर्वर्ती, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ये जो चार जगह है इसमें से हमने बड़ी आसानी के साथ में देख लिया, इसकी स्थिति भी हमने देख ली। तो उम्मीद है मुझे कि आपको ये बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। पाली, तो पाली, पाली और सिरोही दो, और इसके अलावा एक जिसमें से दूसरा जिले को निकाल दिया गया है, अलग कर दिया गया उसको, दूसरी जगह को निकाल करके अलग जिला बना दिया गया, वो है जालोर, और जालोर में से निकाल दिया सांचौर। तो कुल मिलाकर के चार जिलों के साथ में एक नया संभाग जिसको पाली, और इसे ये जो संभाग है इसको जोधपुर संभाग से बनाया गया है। तो हम यहाँ पर इस बात को भी लिख देंगे, जोधपुर संभाग से, जोधपुर संभाग से पाली संभाग, जोधपुर संभाग से पाली संभाग बनाया गया है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो हमें यहाँ से ध्यान में रखनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं और एक और जो नया संभाग बनाया गया है उसको भी यहाँ पर हम पढ़ते हैं, और उस संभाग का नाम है सीकर संभाग। सीकर संभाग मैप में आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, कि जिस कलर से मैंने लिखा है उसी कलर से यहाँ पर इसको रंग भर के और रंगारेख विधि से यहाँ पर मैंने इस संभाग को भी बताया है। और इसके जो जिले हैं उनको याद करना बहुत आसान है। मैं कहूँगा कि जितने भी संभाग है अगर आप इसको सबसे आसानी के साथ में इसी संभाग को हम याद कर सकते हैं। कैसे? इसे जब भी नाम आता है, शेखावाटी का नाम जब भी आता है तो हम क्या बोलते हैं, सीकर, चूरू और झुंझुनू, ठीक है। अब क्या हुआ है कि सीकर का ही जो एक बड़ा हिस्सा है उसको निकाल करके एक नया संभाग बनाया है, सॉरी नया जिला बनाया है जिसका नाम है नीम का थाना। तो सीकर का पार्ट नीम का थाना, तो जब पूरा सीकर अगर हाड़ो शेखावाटी का भाग है तो फिर नीम का थाना भी शेखावाटी का भाग है। तो कुल मिलाकर के अब इसको सीकर, चूरू, झुंझुनू, जब शेखावाटी का हम नाम लेंगे तो सीकर, चूरू, झुंझुनू और इसके साथ में एक और जो नीम का थाना नया जिला बना दिया गया है, तो एक इसमें यानी कि जो शेखावाटी था इसमें एक और जिला ऐड कर लीजिए। तो अब हम शेखावाटी को क्या कहेंगे, सीकर, चूरू, झुंझुनू और नीम का थाना, ये चार जिले। और यही चारों जिले वास्तव में ये जो जिला है उसकी उस उन जिलों को मिलाकर के इस संभाग को बनाया गया। देखिए जिलों की स्थिति सबसे पहले हम देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले कौन है, ठीक है, तो यहाँ पर ये चूरू जिला है और हम इसको पढ़ेंगे, बीकानेर संभाग से इसको अलग किया गया, तो मैं इसको लिखवा भी दूंगा आपको, ठीक है। इसके साथ में यहाँ पर कौन सा जिला है, तो यहाँ पर जो जिला है उसका नाम है झुंझुनू।
ये हो जाएगा झुंझुनू, ठीक है। इधर ये वाला भाग कौन सा है? तो ये वाली जो जगह है, ये जिला है, उसका नाम है सीकर, यानी कि सीकर के नाम से बनाया गया, तो सीकर। और एक और इसमें से जो बनाया गया है उसका नाम है नीम का थाना, ठीक है। तो कुल मिलाकर के ये चार जिले जो सीकर संभाग का, या हम यूं कहें कि शेखावाटी संभाग का, ठीक है। तो एक तो हम इसका नाम लिख ही देते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कह सकते हैं? तो हम यहां से इसको कह सकते हैं, ठीक, सीकर संभाग कह दो, सीकर संभाग, या इसको क्या कह देंगे, या इसको आप शेखावाटी संभाग भी कह देंगे, क्योंकि जो शेखावाटी प्रदेश में जो आते हैं शेखावाटी संभाग, वही सारे जिले इसमें हैं। शेखावाटी संभाग कौन कौन से जिले, चार तो हम बात कर ही चुके हैं, फिर भी लिख लेते हैं। सीकर, इसके अलावा चूरू, इसके अलावा झुंझुनू, ठीक, और इसके अलावा एक और कौन, तो नाम आ जाएगा इसमें नीम का थाना। तो इन चारों जिलों को मिला करके और ये एक नया संभाग सीकर संभाग बनाया गया है। किससे बनाया गया है इसकी अगर हम बात करें तो देखिए दो संभाग के जिले इसमें लिए गए हैं और उसके माध्यम से इसको बनाया गया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, तो देखिए सबसे पहला इसमें एक जो जिला लिया गया है, जैसे हम मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसको, जो इसमें चूरू जो जिला है, चूरू, इस चूरू को किससे लिया गया है, तो उस चूरू को लिया गया है बीकानेर संभाग से। चूरू कौन से जिले से, कौन से संभाग से, तो बीकानेर संभाग से, ठीक। इसके अलावा और क्या, इसके अलावा दो इसमें जिले हैं, एक कौन सा है सीकर, ठीक है, और एक है इसमें झुंझुनू, ठीक। ये दोनों इनको लिया गया है जयपुर संभाग से, देखिए जयपुर संभाग से इनको अलग कर दिया गया और इसी का कुछ भाग निकाल करके एक नया जिला बना दिया गया, नाम है जिसका नीम का थाना, नीम का थाना। तो कुल मिलाकर के हमारे सामने ये सीकर जो संभाग है उसकी स्थिति हमारे सामने इस प्रकार से आती है। मैप में भी आप इसको आसानी के साथ याद कर सकते हैं और इसकी कुछ इंपॉर्टेंट बातों को भी हम यहाँ पर बड़ी आसानी के साथ में देख सकते हैं, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है और जहां से सीधा सीधा कोई प्रश्न बनने की संभावना है, तो इसको आप आसानी के साथ में याद कर सकते हैं। चलिए इन्हीं तीनों संभाग को हम एक इस राजस्थान के मैप पर चूंकि तीन नए संभागों हम पढ़ चुके हैं तो इन तीनों संभागों को हम एक ही मानचित्र पर देखते हैं कि कौन सा कहाँ कहाँ स्थिति में है, और एक बहुत ही अच्छा सा एक मानचित्र आपको राजस्थान का दिखेगा और तीनों संभाग अलग अलग रंगों के द्वारा, रंगारेख विधि के द्वारा आपको यहाँ पर अभी दिखने वाले हैं बहुत ही अच्छे से। चलिए देखते हैं इन्हीं को। तो ये वाला वो मानचित्र जिसकी मैं आपको बात कर रहा था, उन तीनों संभागों को हम पढ़ चुके हैं। तो फिर से अगर हम इसको रिकॉल करना चाहें, याद करना चाहें तो देखिए आप, ये सबसे पहला संभाग मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। ये कौन सा संभाग होगा? तो इसका नाम है बांसवाड़ा संभाग, जिसको हमने दक्षिणी संभाग कहा था, बांसवाड़ा संभाग। ठीक है, इस वाले की अगर हम बात करें तो ये हमारा हो जाएगा पाली संभाग। ठीक है, और इस वाले मैप की अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा सीकर संभाग। ठीक है, और ये मैप किसका बन गया हमारे सामने? ठीक है, तो नए या नवीन संभाग, नए या नवीन संभाग। तो बहुत आसानी के साथ में मैं उम्मीद करता हूं कि आपने ये सारे जो संभाग हैं वो याद कर लिए होंगे, और उम्मीद ये भी करता हूं कि मेरे द्वारा ये जो दी गई जानकारी है वो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। एक कमेंट के द्वारा मुझे ज़रूर बताइए आप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी या नहीं लगी, और इसमें क्या परिवर्तन किया जा सकता है, क्या नया लाया जा सकता है, ये भी आप मुझे, आप अपनी राय मुझे दे सकते हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और इससे अगली वाली जो क्लास होगी उस क्लास में मैं आपको बाकी के जो सात संभाग है जो पहले से कार्यरत हैं, उन सात संभाग में जो जिले हैं उनमें क्या-क्या परिवर्तन हुआ है, इनके ऊपर भी हम विस्तार से बात करने वाले हैं और इसी विधि से बात करने वाले हैं ताकि इतना इफेक्टिव हो कि आप 10 के 10 संभाग को बहुत आसानी के साथ में याद कर सको और परीक्षा में अगर कोई भी प्रश्न वहां से पूछा जाता है तो हम किसी भी प्रश्न को गलत नहीं करें। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही काफी है और आगे की क्लास में हम बाकी के बचे हुए संभाग को पढ़ेंगे। Thank you.